नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आरपीएफ कांस्टेबल प्लस एसआई का दोस्तों वैकेंसी का शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है। इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे Rpf si का पिछला कटऑफ कितना गया था और आपको कहां पर फॉर्म अप्लाई करना है, ताकि जो नोटिफिकेशन जब अप्लाई होना स्टार्ट होना जहां का कटऑफ कम जाता है। अब कुछ ऐसा जोन है ना, हालांकि सारे, सारा कैटेगरी के मेल फीमेल का हम बताएंगे कि, क्योंकि आपको पता है कि भैया जोन वाइज इसका कट ऑफ जाता है और कहीं एक ही जगह पर आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और इसमें दोस्तों ग्रुप अलग अलग बांटा गया है, ग्रुप ए बी सी डी। पिछला वैकेंसी का अगर आप कट ऑफ देखो ना तो अलग अलग दोस्तों आपका वैकेंसी निकला था अलग अलग जोन में, ठीक है। तो इस बार भी जोन वाइज निकलेगा और कट ऑफ का अंतर 10 से 15 या कहीं कहीं 20 नंबर भी हो सकता है। तो आपको कहाँ अप्लाई करना है जहाँ का कट ऑफ कम जाता है, क्योंकि एक ही मौका है आपके पास फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। ये नहीं कि मल्टीपल आप जोन में भर सकते हो, कोई एक जोन में। सारा कुछ आपको डाटा दिखाएंगे। पहले दोस्तों बेसिक डिटेल्स 250 ही पोस्ट है, मगर एक चीज ध्यान रखिएगा, ये 250 से ज़्यादा पोस्ट पर वैकेंसी आने वाली है। पिछला बार वैकेंसी की अगर हम बात करें ना तो 1140 पोस्ट पर वैकेंसी था, इस बार अभी 250 का ही डाटा निकल के आया है, जिसमें से 213 मेल हो गया, बाकी 37 फीमेल। ये वैकेंसी मुझे लगता है कि 800 हज़ार तक जाना चाहिए, वो फाइनल जब आएगा तो पता चल जाएगा। अब आप लोग पूछोगे आप कितना लगेगा रुपया भैया भरते समय, 500 और 250 कैटेगरी वाइज अलग अलग लगता है, जिसमें एस सी एस टी और फीमेल का। बाकी दोस्तों अगर ये देखो ना एज कब से काउंट होगा, ये भैया 1 जनवरी 2024 से काउंट होगा, ये ध्यान रखिएगा, रेलवे के ये नियम है। अब इसमें एक चीज जानने वाली ये बात है ना, आप लोग पूछ भी सकते हो कि सर यहाँ तो अभी शॉर्ट नोटिस आया है, ठीक है भैया अप्लाई सर कब से होगा, ये अभी तो बताया नहीं गया है नोटिस में। देखो ये अप्लाई बहुत जल्द, क्योंकि इलेक्शन से पहले इसको इनको एग्जाम भी कंडक्ट हो सकते हैं, ये करवा लेंगे। तो भैया वैकेंसी इसी महीने आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। जहां तक मुझे लगता है इस महीने तक ये लोग दे देंगे वैकेंसी, क्योंकि ये सारा वेबसाइट पर आया हुआ है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, जनवरी के लास्ट तक मुझे लगता है, या दोस्तों ज़्यादा ज़्यादा होगा तो फरवरी जाएगा, इससे ज़्यादा आपका लेट नहीं होने वाला, ठीक है। चलो अठ बीस से पच्चीस साल एज, कांस्टेबल में अठारह से पच्चीस होता है, इसमें बीस से पच्चीस होता है। तीन साल और पाँच साल का छूट आपको मिलेगा। एज की गणना मैंने आपको बता दिया एक जनवरी से। योग्यता इसके लिए ग्रेजुएशन मांगा गया है। बाकी दोस्तों पहले एग्जाम होता है, फिर आपका फिजिकल होता है, फिर डीबी होता है। जोन वाइज वैकेंसी है, अलग अलग जोन है, वो आपको डाटा हम आगे कटअप के समय दिखाएंगे। सैलरी इसमें चालीस हज़ार से ज़्यादा आपका सैलरी मिलेगा, ठीक है। आप देखिए दोस्तों, आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, चाहे रेलवे हो, बैंक हो, एसएससी हो, डिफेंस के एग्जाम हो या पुलिस दरोगा, कोई भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो ना, उस एग्जाम को निकालने के लिए आपको MOCK TEST देना बहुत जरूरी होता है। और आज मैं ऐसा एक प्लेटफॉर्म बता रहा हूँ ना, जहां से आप तीन महीना free of cost mock test लगा सकते हो। इस प्लेटफॉर्म का नाम है सरकारी जॉब फाइंड टेस्ट, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक प्रोवाइड करवाया है, जैसे उस लिंक को ओपन करोगे ना तो प्ले स्टोर से आप ऐप डाउनलोड कर लेना और अपना डिटेल जाकर लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो दोस्तों, ये वाला आपको जो कोड दिख रहा है ना, ये स्क्रीन पर मैं भी लगा दूंगा। ये जैसे ही आप अप्लाई करोगे ना इस कोड को, तो तीन महीना फ्री ऑफ कॉस्ट आपको MOCK TEST लगाने का मौका मिलेगा। कैसे करना मैं आपको बता रहा हूँ। देखो सबसे पहले अपना कैटेगरी चूज कर लेना, कौन सा एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, कुछ इस प्रकार से। देखो यहाँ पर विभिन्न प्रकार का एग्जाम आ गया, जैसे हमने दोस्तों यूपी पुलिस सेलेक्ट कर रखा है, क्योंकि यूपी पुलिस का भी वैकेंसी आया है, बहुत सारे बच्चे इसका MOCK TEST लगा रहे हैं, ठीक है।
देखो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आओगे ना, टेस्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना और यहाँ पर बहुत सारा MOCK TEST का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर अपना मंथ सेलेक्ट कर लेना, क्योंकि तीन महीने MOCK TEST लगाने का आपको मौका मिल रहा है, ठीक है। जैसे ही मंथ सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पर देखो COUPON CODE का ऑप्शन दिख रहा है, ये वाला COUPON CODE आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। जैसे ही COUPON CODE आप अप्लाई करोगे ना, देखो जीरो रुपए में दोस्तों आपको मौका मिल रहा है MOCK TEST लगाने का, कोई भी एग्जाम का आप लगा सकते हो, ठीक है। अप्लाई डेट जैसे मैंने ऑलरेडी बता रखा है। सवाल पूछ, पूछा जाता है 120 क्वेश्चन, 120 नंबर का, 90 मिनट का समय, वन बाई थ्री निगेटिव, 35 रीजनिंग से, मैथ से 35 और जीके जीएस से 50 क्वेश्चन। अब जीके जीएस से 50 क्वेश्चन है तो इसमें से दोस्तों साइंस से भी आपका लगभग लगभग 25 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, जिसमें से आपका फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया और दोस्तों पर्यावरण विज्ञान, एनवायरनमेंट साइंस, इससे संबंधित सवाल आपका रहेगा। साइंस की बहुत बड़ा भूमिका है, तो आप लोगों को साइंस भी पढ़ना है। तो ये दोस्तों सिलेबस आप लोगों को मैंने बता दिया। अब देखिए दोस्तों कट ऑफ बताने से पहले पहले ये बता देते हैं कि भैया हाइट एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होता है, किसके लिए होता है भैया? जनरल, ओबीसी, ये सब कैटेगरी। बाकी रिजर्व जो एसटी है ना, तो भैया 160 सेंटीमीटर, फीमेल में दोस्तों एक सौ सत्तावन और एसटी है तो एक सौ बावन सेंटीमीटर। सोलह सौ मीटर साढ़े छः मिनट, आठ सौ मीटर चार मिनट, तीन फीट नौ इंच तीन फीट, लॉन्ग जंप बारह और नौ, ये मेरा बेसिक चीज़ है, निकाल लोगे। कांस्टेबल यही रहता है ना दोस्तों, तो उसमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, पाँच पैंतालीस का समय मिलता है, इसमें साढ़े छः मिनट का समय है, ठीक है। और अच्छा खासा दोस्तों रेलवे में चार पाँच साल, एक इसको बोलता हूँ पंचवर्षीय योजना, पाँच सालों में एक बार भैया वैकेंसी, 2000 जहाँ तक मुझे याद आ रहा है आप लोग बताना, 2018 में पिछला बार वैकेंसी आया था, 18 के बाद 19, 20, 21, 22, 23, 24, मतलब पाँच साल बाद छठवें साल ये वैकेंसी समझ लो, तो पाँच साल में एक बार आता है, अगला बार आपका एज निकल जाएगा, एक ही बार मौका मिलता है, या अगर लक, लकी हो ना तो दो बार मौका आपको मिलेगा, क्योंकि 18 से 25 कैटेगरी वाइज अलग अलग, तो ये ध्यान रखिएगा। अब जैसे मैंने बताया Previous Year Cutoff 2018 का है, उस टाइम दोस्तों टोटल वैकेंसी 1140 पोस्ट था, अलग अलग जोन सा, सारा जोन में मतलब निकाल के मैं बता रहा हूँ, ठीक है। उसमें अलग अलग ग्रुप में आपको बांटा गया था, group A, group B, group C, group D हो गया, और इसके अलावा ग्रुप ई हो गया और दोस्तों ग्रुप एफ हो गया। हर एक दोस्तों ग्रुप में अलग अलग जोन आते हैं। जैसे दोस्तों अगर बात करें ना, ग्रुप ए हो गया, इसमें भैया बहुत सारा बच्चा हुबली होता है, हुबली से भरता है, कोई सिकंदराबाद, कोई दोस्तों चेन्नई, कोई कोलकाता, कोई मुंबई, कोई दिल्ली, कोई इलाहाबाद, कोई गोरखपुर, तो अलग अलग जोन है। तो भैया किस जोन का कटअप कम जाता है आपको मैं बताता हूँ, मेल फीमेल का देख लीजिए।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले 2018 में आपको जानकारी होगा कि वैकेंसी आई थी, तो एसआई का तो कटअप आपको इस video में बताएंगे और दोस्तों कांस्टेबल का भी इस video में हम आपको कटअप बता देते हैं। आपको याद होना चाहिए 2018 में आपको वैकेंसी आई थी। पहले एसआई से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अलग अलग रेलवे का जोन है और सबका हेडक्वार्टर अलग अलग होता है। वो समझने के लिए मैंने वो भी आपको बता देता हूँ। देखो, सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर मुंबई में है, ईस्टर्न रेलवे का आपका कोलकाता में, ईस्ट सेंट्रल रेलवे का आपका हो गया हाजीपुर में। तो अलग अलग ये जोन है, आप यहाँ पर खुद भी देख सकते हो। कहीं एक ही जगह आपको मौका मिलता है फॉर्म अप्लाई करने का। जैसे साउथर्न रेलवे में आप चेन्नई में अप्लाई करोगे तो बाकी जगह नहीं अप्लाई कर सकते। तो आपको स्मार्ट तरीके से जहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा और जहाँ पर कंपटीशन कम हो उस तरीके से आपको अप्लाई करना होता है। तो ये तो दोस्तों जो वैकेंसी आएगा तब आपको एग्जैक्ट पता चलेगा किस जोन में कितना सीट है, ठीक है। पहले दोस्तों ये जोन आप लोग देख लीजिए, आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा। आप देखो यहाँ से दोस्तों मैंने सारा कुछ डिटेल्स लिख रखा है। सबसे पहले देखो ग्रुप में बांटा जाता है, जैसे कि मैंने बताया group A B C D E F तक ग्रुप आपका है। ए ग्रुप में दोस्तों कौन कौन सा जोन था, एक था दोस्तों आपका साउथ साउदर्न रेलवे हो गया, साउथ वेस्टर्न रेलवे हो गया और साउथ सेंट्रल रेलवे हो गया, जिसका मुख्यालय चेन्नई, हुबली और सिकंदराबाद। आसान भाषा में समझिए दोस्तों, अगर आपने दोस्तों चेन्नई, हुबली और सिकंदराबाद में फॉर्म अप्लाई किया था जिसका ग्रुप ए था, उसमें मेल का कटअप कितना गया था दोस्तों, ये एसआई पोस्ट के लिए, ये भी ध्यान रखिएगा, ये एसआई मतलब सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए 120 में से दोस्तों आपका 95.53, ये ये आफ्टर दोस्तों नॉर्मलाइजेशन था, ये भी ध्यान रखिएगा आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में पिछला बार अगर वैकेंसी का देखा जाए ना तो किसी का दो भी बढ़ा था, किसी का पाँच भी बढ़ा था, किसी का आठ नौ भी बढ़ा था, किसी का दस दस नंबर पिछला, मतलब पहले ऐसा होता था ना ज़्यादा ज़्यादा नंबर भी बढ़ जाता था। बहुत सारे बच्चों का ये हुआ था ना हंड्रेड प्लस भी कुछ बच्चों का आपने देखा होगा, पिछला बार सुना होगा कि भैया सौ में एक सौ से ज़्यादा नंबर आ गया था। ये क्यों हुआ था, उस टाइम नॉर्मलाइजेशन का अलग फार्मूला था, तो उस पर बात नहीं करेंगे। चलिए एग्जैक्ट कटअप आते हैं हम, ठीक है। ओबीसी का 120 में आफ्टर नॉर्मलाइजेशन दो सौ पंचानवे पॉइंट पाँच तीन, एस सी का दो सौ अट्ठासी, एस टी का आपका पचासी और अनरिजर्व का चौरानवे और फीमेल का सतहत्तर, चौहत्तर, साठ और सेवेंटी नाइन यहाँ पर गया हुआ है ये सब जोन में, ठीक है। अब सबसे ज़्यादा कटअप कहाँ जाता है ध्यान समझिएगा, मुंबई, मुंबई में दो हेडक्वार्टर है, सेंट्रल रेलवे और वेस्टर्न रेलवे का, ठीक है। बाकी दोस्तों बिलासपुर और दोस्तों भुवनेश्वर, ठीक है। यहाँ का कटअप देखिए आपका जनरल में संतानवे, नब्बे, पचासी, ओबीसी का है दोस्तों, माफ़ कीजिएगा, पहले एस सी, एस टी और ये आपका अनरिजर्व का हो गया। उस टाइम दोस्तों आपको पता होगा कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी नहीं बना था, तो ये ध्यान से आप लोग समझिएगा, और फीमेल के यहाँ पे लिखा गया है। अब देखो दोस्तों कोलकाता वाला बात करते हैं, कोलकाता, हाजीपुर और दोस्तों कोलकाता में दो रेलवे का मुख्यालय, बानवे, चौरासी, इक्यासी और दो सौ चौरानवे, ये हो गया ओबीसी का, ये एस टी, एस सी का, एस टी का और ये जनरल का, बाकी फीमेल में यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं जहाँ पर कंपटीशन अक्सर देखने को मिलता है ज़्यादा। अब देखो ये दोस्तों आप लोग सोचते हो ना कि भैया दिल्ली, इलाहाबाद, जयपुर और गोरखपुर, अब सबसे ज़्यादा दिल्ली में वैकेंसी रहती है और इलाहाबाद में यूपी में पड़ता है, तो यहाँ पर वैकेंसी दोस्तों हालांकि वैकेंसी की संख्या ज़्यादा होती है, लेकिन कट ऑफ देखिएगा तो ये वाला ग्रुप बी में और ग्रुप डी में अंतर कहाँ ज़्यादा है, लगभग लगभग सेम है, उससे ज़्यादा ही ग्रुप बी में चला गया। तो ये इसी तरीके से आपको अप्लाई करते समय ध्यान रखना होता है। तो ये देख सकते हो संतानवे, अठासी, सतासी, निन्यानवे, चौरासी, ये सब आपका कटअप किया हुआ है, ठीक है। बाकी दोस्तों ये हो गया नॉन फ्रंटियर रेलवे, ठीक है। ये दोस्तों आपका गुवाहाटी में पड़ता है, तो यहाँ पर देख सकते हो कितना कितना आपका यहाँ पर कटअप गया हुआ, तो काफ़ी कम कटअप है। गुवाहाटी में जो बच्चा बढ़ा था बाकी की तुलना में बहुत सतहत्तर, उनहत्तर, दोस्तों बासठ, ये कितना कम सिलेक्शन हो गया। तो यही एक तरीका होता है दोस्तों आपको जानने का कहाँ पर हम अप्लाई करें। तो देखो गुवाहाटी में बहुत बच्चा कम अप्लाई किया था, इसी कारण कम कटअप गया है। अब ऐसा ये नहीं होता है कि ये ऑल इंडिया, आपकी जहाँ मर्जी वहाँ भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। स्टेट वाइज इसका मतलब नहीं होता है, ठीक है। अब देखो ये दोस्तों मैंने आपको बता दिया, ये सब आपको जानकारी हो गया, ठीक है। अब नीचे आते हैं दोस्तों, आपका ये बताते हैं ना, यहाँ पर कांस्टेबल का बताते हैं क्योंकि कांस्टेबल में ज़्यादा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। और आप पहले चैनल को आप लोग SUBSCRIBE कर लीजिएगा दोस्तों, हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको अपडेट प्रोवाइड करवाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब देखो दोस्तों, इसमें कांस्टेबल 2018 में ग्रुप ए में दोस्तों अलग अलग जोन है, चेन्नई, हुबली और सिकंदराबाद सेम दोस्तों। उस टाइम ओबीसी का कटऑफ जारी नहीं किया गया था, हो सकता है ओबीसी का सीट ना हो या दोस्तों ओबीसी का बच्चा हो सकता है कि दोस्तों जनरल में क्वालिफाई कर दिया, ज़्यादा चांस है कि ओबीसी का सीट नहीं था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, जहाँ तक कि मुझे याद आ रहा है कि ओबीसी का शायद सीट नहीं था। एससी का सतहत्तर था, 120 में आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, एसटी का इतना था सेवेंटी एट और दोस्तों अनरिजर्व का तिरासी, फीमेल का पचपन पचास पचास संतावन, तो फीमेल का जाहिर सी बात है कम था, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ मुंबई वाले जोन में भुवनेश्वर और बिलासपुर में नवासी बिरासी अठहत्तर और नवासी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखो कोलकाता, कोलकाता हाजीपुर और कोलकाता, ठीक है, ये जोन आप देख सकते हो ग्रुप सी है। यहाँ पर देखो सेम दोस्तों ओबीसी का सीट नहीं था, तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर नहीं बताया गया, ठीक है। बाकी यहाँ पर category wise S C S T और दोस्तों जनरल का है, ठीक है। बाकी दोस्तों आते हैं सबसे ज़्यादा जहाँ पर कट ऑफ, ये देखिए आश्चर्य आपको होगा ग्रुप डी में, जिसमें दोस्तों दिल्ली, इलाहाबाद, जयपुर और गोरखपुर 120 में 120। अब आपके दिमाग में सवाल आएगा सर ओबीसी का 120 नंबर का तो एग्जाम ही होता है, 120 कैसे चला गया? ये सब दोस्तों नॉर्मलाइजेशन का है खेला, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन जैसे मैंने आपको शुरू में बताया 120 में 120 कटअप चला गया था, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में अच्छा खासा बच्चों का नंबर बढ़ा था। एससी का छियासी, एसटी का बिरासी और एक सौ सत्रह पॉइंट आठ तीन ये जनरल का है। फीमेल का यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कैटेगरी वाइज। ये दोस्तों आपका गुवाहाटी वाला बताया इकसठ पर मात्र। तब भैया गुवाहाटी में जो बच्चा भर दिया था इकसठ बासठ पचास पचास कितना कम। अब दोस्तों एक तरफ देखो कितना कटअप गया 120 और मात्र इकसठ, आधा कटअप है, समझ रहे हो ना कितना का अंतर है ओबीसी का। ये कैटेगरी ये ध्यान रखिएगा कि ओबीसी पहला जो मैं बता रहा हूँ ना, देखो पहला ये दोस्तों आपका ओबीसी है, फिर एससी है, फिर एसटी है, फिर अनरिजर्व है, और फीमेल का ओबीसी एससी एसटी फिर अनरिजर्व यानी जनरल। अब कटअप में अंतर जहाँ तक आप देखो ये जोन दिल्ली इलाहाबाद, क्योंकि दिल्ली में पिछला बार बहुत ज़्यादा वैकेंसियाँ थी, अगर बात करें तो ग्रुप डी का भी आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा वैकेंसी थी दिल्ली में। तो भैया ऐसा नहीं जहाँ वैकेंसी ज़्यादा हो कटअप कम जाएगा, ऐसा नहीं होता, क्योंकि बच्चे भी ज़्यादा अप्लाई करते हैं ना, तो उसी के अकॉर्डिंग गुवाहाटी में देखो कितना कम कटअप है आपका, ठीक है। इसके अलावा दूसरा भी जोन देख लो ना, ये दोस्तों दोस्तों देखो अगर मुंबई भुवनेश्वर बिलासपुर भरते हो तो मात्र दोस्तों नब्बे से भी कम है, नब्बे और एक सौ बीस, तीस नंबर का आपका अंतर समझ रहे हो ना, तो ये एक दो नंबर से बच्चा छूटता है। तो आप लोग चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा दोस्तों, हम आपको बताएंगे कहाँ पर आपको फॉर्म भरना होता है, ठीक है। बहुत जल्द वैकेंसी आपको निकलने वाली है, शॉर्ट नोटिस ऑलरेडी आ चुका है दोस्तों, और सीट भी बढ़ने बढ़ेगा। अब कांस्टेबल में सीट दोस्तों दस हज़ार के आसपास हो जाएगा और एसआई में दोस्तों आपका ढाई हज़ार के आसपास पोस्ट आएगा, ये ध्यान रखिएगा। अभी तो दोस्तों स्टार्ट हुआ है, भैया इलेक्शन से पहले ही वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ये देखो इसी महीने लास्ट तक भी आ सकता है या दोस्तों फरवरी या मार्च तक आपका ऐसे भी वैकेंसी आपका निकलने वाला है। तो ये सारा जानकारी मैंने आपको बता दिया।
देखिए दोस्तों कटअप आपको मैंने आसान भाषा में समझा दिया। तो कहाँ आपको फॉर्म भरना है, जब फुल नोटिस आएगा। अब बहुत सारे बच्चा भीड़ चाल के भाषा में चलते हैं कि भैया चलो एक हज़ार वैकेंसी, एग्जाम्पल समझिएगा कि एक हज़ार वैकेंसी निकला, ठीक है। अब कहीं एक ही जोन में दोस्तों सबसे ज़्यादा पोस्ट निकल गया चार सौ, बाकी में पचास, किसी में सौ, किसी में दोस्तों एक सौ बीस, ऐसे कर करके वैकेंसी है। अब जहां चार सौ दिखेगा बच्चा वहीं पे भरेगा। पिछला बार भी दिल्ली का जो निकला था ना वैकेंसी दोस्तों, तो दिल्ली वाला जोन में बहुत बच्चा भर दिया था, क्योंकि वहां पर दोस्तों वैकेंसी की संख्या ज़्यादा था। अब जाहिर सी बात है एक जगह दोस्तों चार सौ और बाकी सब मिलाकर दोस्तों छः सौ वैकेंसी, अगर एक हज़ार वैकेंसी निकलते हैं एग्जाम्पल हम समझते हैं, यहाँ पर दोस्तों भरेगा फिफ्टी परसेंट बच्चा यहीं भर देगा, बाकी छः सौ जो बचा है ना यहाँ पर फिफ्टी परसेंट भरेगा, अलग अलग बिखर जाएगा, अलग अलग जोन है। जहाँ एक जोन में इतना भर दिया, बाकी दोस्तों अलग जोन में इतना भरा, तो कंपटीशन सीट ज़्यादा होते हुए भी आप लोग देख सकते हो कि भैया कंपटीशन भी ज़्यादा है। इसी कारण आपको स्मार्ट तरीके से सोचना है, वो जो सो फुल नोटिस आएगा किस जोन में कहाँ आपको अप्लाई करना है, उस टाइम हम एक वीडियो आपको बनाएंगे, ठीक है। आप लोग चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जैसे मैं वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों सारा डिटेल्स मैंने आपको बता दिया, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। और दोस्तों इसे हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलकर टेलीग्राम, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर डेली क्विज वगैरह होता रहता है, ठीक है। धन्यवाद।